उत्राखन में रिसरेफ्शनिस्ट अंकिता भंडारी केस को लेकर धामी सरकार एक्षन में आधिराद को रिशिकेश में बंतारा रिजोर्ट को ढ़ा दिया गया और ये रिजोर्ट वीजेपी नेता विनूद आरेया के बेते पुलकित का था सरकार ने तीन आरोपियों की संपत्ति की जाज के आदेश भी दिये पठवारी को भी निलंबित करने के आदेश जारी किये गये हैं और साथी उत्राखन पुलस ने इस मामले में लोगों से सयोग करने की अपिल किये साथी सोशल मीडिया पर भरगाओ पोस्ट डालने मालों के खिलाब भी सक्त एक्शन के चेतावनी जारी की गई है पुलिस ने खुलासा किया है कि 18 तारी की रात में ही अंकिता की अत्या कर दी गई थी वहें आरोपियों ने अंकिता को पहारी से नीचे गंगा नदी में धक्का दे दिया था जानकारी के मुदाबिक वहें अंकिता आपको बताएं कि 18 सितंबर से ही गायब है और इस बीच और बड़ी खबर आपको बता दे अंकिता की डेट बाडी बरामत जियां रिशिकेश अंकिता भंडारी का शौ बरामत कर लिया गया है क्योंकि लगतार तलाशी जारी थी छली पावर हाउस के पास ये शौ मिला है सुत्रों के मुताबिकी जानकारी मिल रही है क्योंकि तलाची अभियान सर्च ओपरेशन लगा था रज़ा रही था लेकिन नहर में सर्च ओपरेशन के दौरान ये शौ मिल गया है ऐसी अभी जानकारी सामे निकल कर आ रही है सो तुरुत मतावे और इससा पूरे मामले को लेकर पूरे प्रकरन को लेकर उत्राखन में काफी नराजगी है वहाँ के लोग जो ऐसानकू पर हैं विरोध प्रकट कर रहे हैं अंकिता को न्याय दिलाने के लिए आवास बुलंद कर रहे हैं और चिल्ला पावर हाउस के पास ये शौ मिला है नहर रिशिकेश में चिल्ला पावर हाउस के पास ये शौ बरामत किया गया है सर्च ओपरेशन के दोरान तो ये इस वक्क की बड़े खबर और रिशिकेश सबीत पूरे उत्राखन में लोगों में इस घटना को लेकर काफी नाराज किये हैं वहीं पर विपक्ष को भी मौका मिल हुआ है दामी सरकार को घेर देखे रहे हैं कॉंग्रेस समेथ तमाम जो विरोधी खेमें हैं पाइटियां हैं वो निशाना साथ रही है इस पूरे फ्रकन को लेकर लेकिन दामी उश्कर सिंग दामी ने कहा उत्राखन के मुख्य मंत्री ने कि दोश्यों को बक्षा नहीं ज चल्ला पावर हाउस के पास यह श्यों बरामत किया गया है साथ दिनों से अंकेता लापता थी परिजनों ने गुहार लगाए प्रशासन से मदद की सरकार तक आवास बुलन की लेकिन जानकारी मिली यह हत्या पहले ही की जा चुकी थी गंगा नदी में फेक कर धक्का देकर पहारी से तीन तस्वीरों को अभी आपके सामने रख रहे हैं जो यह रईजादे आपको नजर आ रहे हैं दरसल अंकेता की जान ली है आरोपो के घेरे में यह और पॉलिस की गिरफ्त में वहीं अंकेता का शौब बरामत किया गया अभी की जो यह बड़ी ख़बर है का हमारे सर्योगी वहीं पर मौझूद है अर्वे नेजबग क्या जानकारी देंगे आप क्या अपडेट आपके पास पॉलिस की टीम यहाँ पर मौझूद है और जिस तरीके से आरोपियों की गिरफ्तार हुई थी उसके बाद गोता खोर बुलाए गए थे उसके अलावा एसडे आरोफ की टीम भी यहाँ पर बुलाई गई थी और डेट बॉडी मिली है उसे रिकवर करने की यहाँ पर कोशिस की जारी है एंबुलेस भी यहाँ पर बुलाई गई है यह सीधियम तस्वीरें आपको दिखा रहा है अरलगातार जो आरोपी थे उन्होंने गुनाह क रिकवर हुई है और अब इसकी सिनाथ की जाएगी क्योंकि जो आरोपी थे जो गिरफतार हुए थे उनकी निशान दही पर इसी के आजपास जो पुलिस है वो तलास कर रही थी लगाता है हम कोशिश करते हैं कि जो अधिकारी है उनसे भी आपकी सीधी बात करवाएं सर अंकीता की डेड़ बोडी है अभी तक उन्होंने बताए उनके परिजन है उन्होंने ये बताए कि अंकीता की बोडी है कि इतने घंटे लगे सर कहां से टील बोडी ने कवर ही सर बैरास से आप देख पार रहे हैं यह बड़ी खबर जो एक्स्क्लूसिव जो यह बताया उनसे बार बात कराने क्योंकि इन्होंने कहा है कि जो डेड़ बोडी रिकवर हुई है उसके बाद उसकी तस्वीरे अब वो अंकीता के माता पिता को भेजी गई है और उसके बाद पहचा पिता जी मेरे सांथ गाड़ी में हैं पिता जी और भाई मेरे सांथ अच्छा तो स कि होटल कर्मियों को भी बुला करके एक बार फुल्प्रूव हम आगे एम से में करेंगे और अभी फिलाल बॉड़ी अंकिता की है तैंक तो आप देख पा रहा है और अक्या पिता से कोई बात हुई आपकी सर आज तक पर आप लाई है एक बार सिर्भी बता देख पा रहा है उनसे बात ही हो रही है अच्छा आप देख पा रहे हैं यह बड़ी खबर जो बड़ी जानकारी कई दिनों से डेट बॉड़ी तलास रही थी उत्राखंड पुलिस और यह जो भेराज आप देख पा रहे हैं बकाईदा CCTV कैमरे में इस इलाके में जो आरोपी है वो अंकिता में रखी हुई है जब डेट बॉड़ी रीकवर हुई है उसके बाद चुकी अंकिता के पिता और भाई वो भी साथ में यहां पर आये हैं उन्होंने श्रिनाथ किया हाला कि फिर भी पुलिस जो डेट बॉड़ी है उसको लेकर अस्पताल जारी है जाहिर से बाद पुस्ट आरोपी जो रिजॉर्ट का मालिक है आप वो उसके खुलासे के बाद ये आसपास चुकी काफी गहरा नहर है यहां पर यहां पर गोता कोरो की मदद से स्टी आरफ की टीम थी उसने यहां पर बकायदा तलासी ली है और जिसके बाद यह देखे इसमें अंकिता के पिता और भाई भी यहां पर मौझूद है आसू बकायदा गिर रहे हैं यहां पर जिस तरीके से पूरे हत्याकान को अंजान दिया गया इस गाड़ी में अंकिता के भाई और पिता वो मौझूद है उनको लेकर पुलिस अधिकारी यहां पर पहुंचे थे और इसके बाद डेड़ ब के पिता और भाई को लेकर यहां पर जा रहे हैं लेकिन यह जाहिर सी बात है बेहत दर्दनाग खत्याकान कड़ी मसकत के बाद महीने भर से मिसिंग थी ऐसा बताया जा रहा है लेकिन 18 सितंबर को परिवार ने जब शिकायत की है उसके बाद भीन उत्राखंड पुलिस की न अनोनी हो सकती है आरोप लगाये गए जो रिजोर्ट का मालिक था उसके बाद फिर गहन पूचताज हुई उसके बाद जो आरोपी है उसको गिरफतार किया गया जो रिजोर्ट का मालिक है स्टाफ है मेनेजर है कुल तीन लोग को गिरफतार किया गया उनसे पूचताज की कि उसके बाद ये जो नहर आप देख पा रहे हैं इसी नहर से जो अंकीता की डेट बॉडी है उसको रीकवर किया गया है और चुकि यहाँ पर पुलिस अधिकारियों के साथ अंकीता के जो पिता थे भाई थे वो भी यहाँ पर पहुंचे थे और उन्होंने कपड़ों से सीन की जाएगी लेकिन पुलिस अधिकारियों ने आज तक को कंफर्म कर दिया है कि आखिरकार कड़ी मशक्कत के बाद आरोपियों के कबूल नामे के बाद और आरोपियों के निशान दही के बाद जो अंकीता है उसकी डेट बॉडी को रीकवर कर लिया गया है आश्चितोस बिल्कुल अर्विन आपसे जाना चाहेंगे कि जिस अलाके से ये डेट बॉडी अभी बराबत किया गया है जहांपर आपकी मौझूदगी है यही पर अंकीता को धक्का दिया गया था या फिर कहीं और उनको धक्का दिया गया था और यह शौबैकर यहांपर पहुंचा इ यहां पर अमूमन लोग आते हैं और यहां इसी नहर के आसपास जो CCTV में कैद भी हुआ है कि बकायदा जो आरोपी है वो अंकीता के साथ आते जाते दिखाई दिये हैं और उसके बाद उसी निशान दही पर जो पुलिस की टीम थी गोता खोरो की टीम थी वो यहां पर पहु टीम में सामिल थे क्या नाम है मेरा नाम है मातवर सिंघ किस तरीके से आपको वाडि को फलोट वेच अंका さ cu अब बिल्कुल से रिकवर हुई है तो पानी देखे आश्टोस दिक्कत यह थी कि यह तो आप देख पारें नहर तस्वीर आप दिखाएं इसमें काफी जैदा पानी होता है उसके बाद बकाइदा कल भी सच ऑपरेशन किया जा रहा था यहाँ पर लेकिन आज डेम को बंद किया गया जिसके बाद पानी कुछ कम हुआ और उसके बाद ये SDRF की टीम के लोग थे जो पुलिस अधिकारियों के साथ मौ सब्सक्राइब करने की कोशिश करते हैं सर आज कितने बज़े के लगभग एडिट बॉड़ी रिकवर हुई और कितनी मशक्कत करनी पड़ी सुबह 6 बज़े जब साड़े 6 बज़े बैरात बंद हुआ उसके बाद बैक मारता है पानी तो जब बोड़ी यहां पर पहुंच जाती है तो आज हमारे साथ यही हुआ कि जैसे ही बैक मारा तो बोड़ी आटमेटिक उपर आगी यह जो नहर है इसी नहर से जो अंकीता है उसकी डेट बोड़ी को रिकवर किया गया है अभी भी यह जो तमाम आप बोड़ देख पा रहे हैं इसी में बैठकर HDRF की टीम उत आप वो डेट बोड़ी दिखाई गई अंकीता के पिता को और भाई को कपडों से सीनाक की उसके भाई और पिता ने जिसके बाद उतराखंड पुलिस ने आज तक को यह बकायदा बताया है कि जो अंकीता है उसकी डेट बोड़ी आखिरकार रिकवर कर ली गई हत्या कान को पहले ही अंजाम दिया गया था नहर में फेका गया था क्योंकि अंकीता लगातार विरोध कर रही थी रिजोट में जो कुछ भी गैर कानूनी काम चल रहा था ना सिर्फ उसका विरोध कर रही थी बलकि वहां से भागने की भी कोशिश कर रही थी इसी दोरान जो पुलकित आ रहा है रिजोट का मालिक उससे विवाद हुआ उसके बाद एक साजिस के तहट नहर के पास लाया गया और फेक दिया गया है रानी की बात यह है कि जो रिजोट का मालिक है वो खुद ही शिकायत करता है और शिकायत करता है लेकिन अफायार दर्जन ही होती है उसके बाद ज इसके साथ हरकते करता था उसके बाद फीर पुलिस को शिकायत की गई है और उसके बाद फाई उसके बाद बकाइदा यहां पर बैराज है उसको बंद किया गया उसके बाद पानी यहां पर कम हुआ उसके बाद डेट बॉडी वो उपर आ गई और इस तरीके से फाइनली अंकीता की डेट बॉडी को रिकवर कर लिया गया है अब आगे का जो लीगल प्रोसीजर है वो किय जाएगा लेकिन ये बहुत दर्दनाक खबर है कि किस तरीके से एक लड़की वो आती है काम करने के लिए एक रिजॉर्ट में और उसके साथ जबरन किया जाता है कम से कम वाटस अप चैट जो दिख रहा है जो आज तक के पास मौजूद है उससे तो यह समझ में आता है कि रि Einstitucyan का Ricket चलता है और कहीं और कहीं न कहीं जो अंकिता भंडरी एक हम्मति लड़की जिसने विरोथ किया और अपने दोस्त को भी बताया था अगर दोस्त को नहीं बताता और वह दोस्त अगर अंकिता के परिवार को नहीं बताता तो साइध आरोपियों के खिलाफ क्या क्या कारवाई हुई है क्या कुछ एक्षन आपको देखने को मिलाए सरकार के तरफ से पलिस परिशासन के तरफ से देखें हम आपको बताओं पहले तो इस मामले में शुरुवाती ढीलम ढाल रही पूरे जांच में उत्राखंड लोकल पुलिस के बाद डीम ने इस केस को दूसरी पुलिस को दिया उसके बाद पूरे मामले के तफ्तीस हुई और उत्राखंड पुलिस का तो दावाई है कि 24 गंटे के अंदर आरोपी को गिरफतार कर लिया गया गुस्सा काफी अंकिता के परिवार और लोकल लोगों का बढ़ा जिसके बाद कल रात ही रिजॉल्ट में बुल्डोजर चला है और इसके अलावा जो तीनों आरोपी हैं वो गिरफतार हो चुके हैं लेकिन इस केस में जो सबसे बड़ी मुश्किल थी वो थी कि डेड़ बॉडी रिकावर नहीं हो रही थी और डेड़ बॉडी नहीं रिकावर होने से आरोपियों को फायदा होता लेकिन फाइनली यह जो नहर आपको दिखाई दे रही है इसी नहर से अंकिता की डेड़ बॉडी को दो दिन से इस नहर में तलासा दे रहा था, उत्राखंट की पुलिस टीम, यहाँ पर मौजूद थी, अभी भी देखी, यहाँ पर भारी फोर्स आपको दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर जिस तरीके से कल, विरोत प्रदरसन यहाँ पर भुआ उसके बाद काफी यहाँ पर पुलिस टीम को तैनात कर दिया गया था और इस नहर में तकरिबन दो दिनों तक जो अंकीता की डेट बॉड़ी है उसको तलासा गया और फाइनली आज SDRF की टीम और उतराखंड की पुलिस टीम जब इस नहर में जो नहर है उसमें बैराज को ब उसके बाद डेट बॉड़ी को रिकवर किया गया और तो अंकीता के पिता और अगर अगर आपके पास हो तो दर्शकों को बताएं जी बिल्कुल देखिए आस्तोस मैं सबसे पहले बताओं जो पुल्कित आ रहा है रिजॉर्ट का मालिक बेहर शातिर और जिस तरीके से उसने कहानी बुनी थी पुलिस भी उसमें घूम जाती और अंकीता का परिवार भी उसमें घूम जाता मैं आपको बताओं को कि जब अंकीता गायब हुई तो दरसल हुआ ये था कि पुल्कित और रिजॉर्ट के बाकी दो और सदसों ने मिलकर अंकीता की हत्या कर दी थी लेकिन उसके बाद खुद ही पुल्कित जो है वो थाने जाता है और गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराता है एफाई यार दर्ज नहीं होती है लेकिन इस सब के बीच जो अंकीता के परिवार वालों को जानकारी मिलती है वो भी पुलिस से गुहार लगाता है लेकिन एक किरदार जो अंकीता जिससे बात लगातार कर रही थी सोसल मीडिया पर और उसमें पूरी जानकारी दी गई कि किस तरीके से पुल्कित आर्या ने उसे फोर्स करने की कोशिश की कहीं न कहीं प्रोस्टिटूशन के रैकेट में धके लेने की कोशिश की कम से कम चैटिंग से ये बात साबित होती है कि किस तरीके से पुल्कित आर्या की जो बत्तमीजी थी जो उसके साथ दूर वेवहार था उसके बारे में उसने पूरा खुलासा उस चैटिंग में किया फिर उस लड़के ने अंकीता के परिवार से कॉंटेक्ट किया अंकीता के परिवार ने पुलिस को बताया उसके बाद पुलिस ने रिजॉट के लोगों से पूस्ताज की उसके बाद जो पुलकित आरिया है उसे गिरफतार किया गया पुलकित आरिया ने अपना पहले तो ये बताया कि जगड़ा हुआ था और अचानक से अंकिता गिर गई लेकिन जब पुलिस ने कड़ाई से पूस्ताज कि उसमें उसने कबूल किया कि उसने ही हत्या की है और बकायदा नहर में धक्का दिया था जिसके बाद देखें ये इस तरीके से अश्यान की पोचिती और दो द कारिती शुरुवात में जी बिल्कुल रसूख रखता है रसूख रसूख दार परिवार से और शाहिद देव्यजा है कि अगर रसूख था तभी उसने कहानी बुनी गुमशुदकी की अंकीता भंडारी के और उसके बारे में और भी बहुत सी जो पुलकित आ रहे हैं उसक आस्तोस तभी उसने पूरी साजिस की पूरी प्लानिंग की और साइद रसू की चड़कर बोल रहा था इसी वजह से उत्राखंड पुलिस ने शुरुवात में इस पूरे मामले को बहुत धिल्मूल तरीके से रियक्ट किया यहां तक कि डीम के पास जाना पड़ा अंकीता क के परिवार को भले ही उत्राखंड सरकार और उत्राखंड पुलिस अब रिजोर्ट पर बुल्डोजर चला कर यह दिखाने की कोशिश कर रही हो कि हमने कड़ा एक्सन लिया लेकिन शुरुवात में जिस तरीके से यह पूरी जात चल रही थी वह कई सवाल जरूर खड़े क ऐकस को कहता है कि अंकिता बगाइदा कहीं चली गई है और लगातार एक जोंठी कहानियां बुनता है वह तो भला हो उससक्ष का जिससे अंकीता ने अपनी पूरी कहानी बताई थी कि किस तरीके से रिजॉर्ट में उसे परशानियों का सामना करना पड़ रहा है लेकिन अंकीता ने ये भी कहा था चैट में कि वो जूकेगी नहीं वो कोई गलत काम नहीं करेगी और शायद यही वज़ा है कि उसको जो विरोत जो श्रीकेस को नहीं जिस संपर्क उसका हुआ उसने पुलिस को कुछ बताया जिससे अंकीता ने सब कुछ पूरे प्रकरण के बारे में साजा किया था और जानकारी दी थी उसने कुछ पोलिस को बताया किस तरह से यह लोग involved थे और कानूनी धंदे कैसे चल रहे थे लेकिन यहां पर जो लोकल कुछ लोगों से हमारी बात हुई है और जिसका विरोध भी किया कल यहां पर लोकल लोकल लोगों ने कई ऐसे रिजोर्ट मालिक हैं जो उत्राखंड के बाहर से आते हैं और यहां पर कई ऐसे अलग अलग रिजोर्ट है जहां पर इस पा का काम किया था लेकिन उस पा की आड़ में कुछ और ही धंदा चलता है और ऐसा लगता है क्योंकि कम से कम जो वाटसप चैट है वो पुलिस को भी अंकिता उसमें यह भी बता रही है कि मैं 10,000 रुपे के लिए नहीं भीकूंगी और और कहीं न कहीं यह साफ है कि जो भी कुछ चल रहा था गैर कानूनी काम उसके सामने अंकिता बंडारी जुकने को बिलकुल भी तयार नहीं थी और शायद यही वज़ा है उसके इदर आए कि वो एक परिवार से संबंद रखता है और रिजॉर्ट चला रहा था लेकिन उसने जो पूरी कहानी बुनी अगर डेट बॉडी रिकवर नहीं हो पाती तो शायद पुलिस को यह केस अदालत में आगे बढ़ाने में मुश्किल होती क्योंकि उसने पूरी कहानी बुनी उसके बाद खुद ही पुलिस थाने में गया उसने जो अप मिसिंग की रिपोर्ट है वो दर्ज कराई है उसके बाद वो वहां से गायब हो गया लेकिन वो किरदार जिससे अंकिता मंडारी ने पूरी बाचीत की थी चैट किया था और रिजॉर्ट के बारे में बता इस पूरे केस में कई कडिया जो है वो खुलनी बाकी है तो इसमें बताऊं आपको कि इसमें अभी काफी कुछ खुलासा होना बाकी है क्योंकि जिस तरीके से जान शुरू हुई थी जिस धिल्मुल रवईये से वह तो परिवार का प्रेसर तकल का आपको बताऊं कि जो लोकल लोग है उनका गुस्सा भी काफी जैदा फूटा था ज यहां पर छोटे छोटे रिजॉट की आड में गैर कानूनी धंदे होने लगे हैं एक आरोप यह था दूसरा यह आरोप था कि पुलिस ने इस पूरे मामले को ठीक तरीके से हैंडल नहीं किया इस वज़े से काफी ज्यादा गुस्सा था लेकिन अब डेट बॉडी चुकी यहां से रिकवर हो गई है अब और और डेट बॉडी की पहचान भी जो अंकीता के पिता और भाई थे हमने तस्वीरे दिखाई कि वो भी पुलिस टीम के साथ यहां पर पहुचे थे डेट बॉडी दिखाई पुलिस में कपलों से सिनाक कर ली गई हैं अंकीता की और बिलक पर काफी गमगीन है और उसूलों से समझोता नहीं किया अंकीता ने शायद यही वज़ा है कि जो पुलकित आर्या जैसा सरफिरा जिसके सर पर रसूख चल रहा था उसकी इतनी हिम्मत हो गई कि वो जो यह आप देख पा रहा है काफी लंबी नहर है आश्टोस और गहरी यहा पर डेट बॉडी को रीकवर करने के लिए कल भी यहां पर तलास की जा रही थी लेकिन डेट बॉडी रीकवर नहीं होई थी लेकिन उसके बाद बकायदा जो बैराज है उसको बंग किया गया ताकि जो पानी का फ्लो है वो कम हो सके उसके बाद तब जाकर आज जो डेट ब अर्विन ये भी अपने आपने सवाल खड़े हो रहे हैं कि लोग आरोप लगा रहे हैं कि ये पहले कारवाई हो गई होती अब बुल्डोजर चला देने से क्या फायदा अंकिता वापस नहीं आएगी किसी माता पिता की लैडली की हत्या हो जाती है उसके जिंदगी वापस न अब इसको लेकर पॉलिस प्रशासर और वहां की सरकार क्या कुछ कह रही है अर्विन जी बिल्कुल देखिए आपने बिल्कुल सही कहा स्थोस्स कि अगर कोई हत्याकान होता है तो उसको उसकी तफ्तीज की जाती है बारीकी से जाच करनी चाहिए इस्थानी प्रशासर को उसके बाद जो आरोपी है उनको गिरफतार करके ये ऐसा मजबूत केस बनाना चाहिए कि आरोपी को सजा हो लेकिन यहां तफ्तीज के पहले ही चुकी किरकरी हो रही थी विरोध प्रदर्सन बढ़ रहा था सोसल मीडिया पर लोगों का गुस्सा फूट रहा था इसलिए देर रात अगर आप देखेंगे तस्वीरे भी हमने बेजी है कि देर रात ही कि उस पर पहले से सवाल खड़े होते रहे हैं ऐसा लोकल लोगों का कहना है सबसे बड़ा सवाल ही है कि अगर शिकायत की गई तो शुरुवात में ही जिस पुलिस चौटी में शिकायत की गई वहां पर उस दरोगा ने एक्सन नहीं लिए आपको बताऊं प्रशासनिक को का गुस्सा कम करने के लिए बुल्डोजर देर राज चलवाती है लेकिन सवाल ही है कि अगर कोई शिकायत होती है तो उस पर तुरंट एक्सन क्यों नहीं होता है अंकीता कई दिनों से मिसिंग थी उसके बाद और अर्विन सवाल ये भी गंभीर सवाल ये भी खड़ा हो पॉलिस क्या कुछ कह रही है अर्विन अब आपस आएंगे आपके पास पॉलिस की प्रतिक्राइब सुनवाते हैं पिता जी मेरे सांथ गाड़ी में हैं पिता जी और भाई मेरे सांथ तो स्यान साब आप देख पा रहे हैं जो अधिकारी है उन्हों में ये बताया है देखिए उनके फादर और उनके भाई मेरे सांथ हैं अंकिता के मैं उनको अपने सांथ लेके आया हूँ उन्होंने बॉडी को देखा अभी खपड़ों के हिसाब से वो मान रहें कि बॉडी अंकिता की है बांकि होटल कर्मियों को भी बुला करके एक बार फुल प्रूब हम आगे एम सिम्ह करेंगे और अभी फिलाल बॉडी अंकिता की है तो वो परिवार जिसने अपनी लाडली को खोधिया माता पेता का दर्द उनसे बहतर कोई नहीं समझ सकता उनकी प्रतिक्रिया क्या है इस पूरे मामले को लेकर आए आपको सुनवाते हैं पूरे में यह था कि एक अंकित नाम का पुलित मालिक और सौरव भासकर इन्होंने मेरे साथ मेरी लड़की के साथ कोई छेड़ी चाड़ी की तो यह अठार तारिक जब मेरी लड़के का सुचवाब हो गया यह भाहा लेगे थे उसको तो जब बाद में 10-11 बज़े वापस अभी तक पतानी है? ये गुजारी से कि मेरे बेटी को जल्दी से जल्दी पता लगाओ जल्दी से जल्दी एक मा का दर्द आपने सुना किस तरह से मा का रूग रूग कर हाल बेहाल है लेकिन इस बीच जिस तरह से तलाशी अभ्यान वहाँ पर और डेट बॉडी जहां से मिला SDRF के अधिकारी क्या कोच उनों ने का उनकी भी प्रतिक्रिया सुनाते हैं यहां पर हम सुबह साथ वज़े से सर्च ऑप्रेशन सुरू किया था कि जो अंकिता का जो गुम सदा थी उसके लिए सर्च अपरेशन सुरू किया और डेट बॉडी को फिलाल एम्स ले गए हैं पोस्ट मॉटम किया जाएगा और जिल्ला प्लिस को सुपूर्द किया तो डेट बॉडी को लेकर जाए गया है और एम्स में पोस्ट मॉटम होगा स्ट आरेफ के अधिकारी ने बताया अपरेशन सुपूर्द को मॉटम है अपरेशन सुपूर्द ने बिल्लादा